हेलो दोस्तों, बहुत सारे लोग बार बार ये सवाल करते हैं कि इस वक्त मेरी इनकम कम है तो क्या मैं अमीर बन सकता हूँ? तो दोस्तों इसका जवाब है हाँ, बिल्कुल आप अमीर बन सकते हो। कम इनकम की वजह से ये हो सकता है कि आपको अमीर बनने में थोड़ा टाइम लग जाएगा, लेकिन आप अमीर जरूर बन सकते हैं। और एक बात मैं हमेशा कहता रहता हूँ कि अमीर होने का संबंध आपकी इनकम से नहीं, आपकी गुड हैबिट्स मतलब अच्छी आदतों से। और ये बात मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जिन्होंने अपने शुरुआती सालों में बहुत कम पैसा कमाया, लेकिन उनकी आदतें सही थी और वो अपनी लाइफ में आगे चल के अमीर बने। और कई ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जिन्होंने बहुत पैसा कमाया और वो लोग अभी भी पैसा बहुत कमा रहे हैं, लेकिन आज भी वो बहुत ही कर्ज में डूबे हुए हैं। और ये लोग ज्यादा पैसे कमाने के बाद भी बहुत कर्ज में डूबे हुए हैं। उसकी वजह सिर्फ ये है कि उनका माइंडसेट और उनकी सोच सही नहीं है, उनकी आदतें सही नहीं है। मैं यहाँ आपसे सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि अगर आप अमीर बनना चाहते हो तो आपको अपना माइंडसेट चेंज करना होगा और उसे ग्रोथ माइंडसेट बनाना होगा। आपको अपने पैसे के बारे में सही सोच रखनी चाहिए, आपको अपनी आदतें सही रखनी चाहिए और आपको पैसे की वैल्यू करनी चाहिए। अगर आप ऐसी बेसिक चीजों में चेंज लेके आते हैं तो यकीन करिए दोस्तों, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि इस टाइम पर आपकी क्या इनकम है। ये बात तय है कि आपका फ्यूचर हमेशा अच्छा रहेगा। अब आप में से कई लोग ये कहेंगे कि सर ये सब चीजें थियोरेटिकल है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो मैं आपको समझाने के लिए कुछ एग्जाम्पल बताता हूँ। अमेज़न के मालिक जेफ बेजोस को आप लोग जानते ही है। जेफ बेजोस अपनी लाइफ के शुरुआती दिनों में बर्गर की दुकान पर काम करते थे, लेकिन वो आज दुनिया के सबसे अमीर आदमी बने हैं। जैक मा की बात करें तो उन्होंने उनकी लाइफ के शुरुआती दिनों में मैकडोनाल्ड में अप्लाई किया था, लेकिन उनको उस नौकरी के लिए रिजेक्ट कर दिया था। आज वो दुनिया के सबसे अमीर इंसानों में से एक बन गए हैं। इसकी वजह थी उनका माइंडसेट, क्योंकि वो माइंडसेट ग्रोथ माइंडसेट वाला था। शुरुआती टाइम पर उन लोगों की इनकम तो कम ही थी, लेकिन फिर भी वो अमीर और सक्सेसफुल बने। और अगर हमारे देश का एग्जाम्पल ले तो हमारे देश से धीरूभाई अंबानी का एग्जाम्पल लेके समझते हैं। आप जानते ही है कि धीरूभाई अंबानी शुरुआती दिनों में पेट्रोल बेचा करते थे, वो उसमें से ही अपना गुजरान चलाया करते थे, लेकिन उनका माइंड ग्रोथ माइंडसेट वाला था, इसीलिए उन्होंने सोच को सही रखी थी और उनकी आदतें भी सही थी। और इसी के चलते वो इंडिया वापस आए और इंडिया के उन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया और खुद को अमीर बनाया, वो सक्सेसफुल बने। और अब आप कहेंगे कि ये एग्जाम्पल बड़े बड़े एग्जाम्पल है, लेकिन ऐसे ही बहुत छोटे एग्जाम्पल भी है। आपको भी अपना माइंडसेट चेंज करके ग्रोथ माइंडसेट के साथ काम करना होगा। आपको अपनी कम इनकम को बढ़ाने के लिए सोचना चाहिए, पैसे सेविंग करने के लिए सोचना चाहिए और सेव किए हुए पैसे को इन्वेस्ट करना चाहिए और अपने आप को अमीर बनाने के लिए सही दिशा में काम करते रहना चाहिए।
मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि अगर आप खुद को अमीर बनाना चाहते हो तो आपकी इनकम आज कितनी है वो मत सोचो। आप सिर्फ अपने पैसे को बचाने और बढ़ाने के लिए सोचो। आप अपनी सही जरूरतों को पूरा कीजिए, अपने पैसे को सेव करिए, सेविंग मनी को इन्वेस्ट करिए और आप ये सोचते रहिए कि और ज्यादा पैसे कैसे कमाना है। जब आपकी सोच और आपका माइंडसेट ऐसा हो जाएगा तो निश्चित तरीके से फ्यूचर में अपने आप को अमीर बनाने में सफल हो जाएंगे। मैं आशा करता हूं कि आप इस बात को सही तरीके से समझ गए होंगे, आपके सवालों का जवाब मिल गया होगा। और अगर इस वीडियो के लिए आपका कोई क्वेश्चन हो तो मुझे comment करके जरूर बताना, हम comment में जरूर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। हमारी चैनल Life Steps को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ मैं आपके साथ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो शेयर करता रहता हूँ जो आपकी नॉलेज को बढ़ाते रहेंगे। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।